अभी हम लोग बात कर रहे हैं उन बच्चों के बारे में जिन्हें neet 2024 में अपीयर होना है और जो निश्चित रूप से neet को क्वालिफाई करके डॉक्टर बनना चाहते हैं, बट अभी तक जिनकी तैयारी बहुत ज़्यादा नहीं है। पिछले तीन महीने से उन बच्चों के प्रिपरेशन के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। अगर आप इस पोजीशन में हैं तो क्या ऑप्शन आपके सामने बचते हैं, उन पर हम विचार कर उन पर हम विचार कर रहे हैं, उनको हम जानने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे में एक ही ऑप्शन आपके साथ बचता है कि आप आ, सारे सिलेबस के कोर कंटेंट को तैयार करें। तो पिछले तीन महीने में तमाम सारे टॉपिक हमने तैयार किए हैं और अलग-अलग टॉपिक के बारे में हम बात करते रहे। उसी सीक्वेंस में अभी हम nervoussystem में बात कर रहे हैं, neuralcontrolandcoordination, और उसमें तमाम सारे टॉपिक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। मेन जो न्यूरल कंट्रोल हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब सेंसरी ऑर्गन और उनके प्रोसेसिंग के बारे में बात करना है। तो आज इसमें हम लोग आई के बारे में बात करेंगे, फिर कल ईयर के बारे में बात करेंगे और जो थोड़े बहुत जो स्ट्रक्चर रह जाते हैं, ऑर्गन रह जाते हैं, उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए, so this is R K Shukla, ex faculty for Allen Kota as well as the Aakash Institute Janakpuri Delhi, and nowadays at Neetvinayak YouTube channel. तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं इसके बारे में और इसको हम समझने का प्रयास कर रहे हैं। द आई के बारे में अभी हम लोग बात कर रहे हैं और द आई के बारे में जब हम बात करते हैं, आई के बारे में जब हम बात करते हैं तो याद रखना ये ओल्ड एनसीईआरटी का twenty twenty one point six sensory reception and processing the eye, ये ओल्ड एनसीईआरटी का पेज नंबर 323 325 है, जिसका डिटेल हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। अब जब हम आई के बारे में बात करते हैं तो एक चार्ट यहाँ पर सामने है जो आपको समझना है। आई में कुल मिलाकर तीन लेयर होता है। थोड़ा एक अगर आई में बाहर से अंदर के साइड में हम जाते हैं तो कुल मिलाकर तीन लेयर होता है। जो सबसे आउटर लेयर है वो क्या कहलाता है? ये कहलाता है फाइब्रस ट्यूनिक। जो सबसे आउटर लेयर है ये क्या कहलाता है? स्क्लेरोटिक या फाइब्रस ट्यूनिक। ठीक है, बीच का लेयर क्या कहलाता है? कोरॉइड और पिगमेंटेड ट्यूनिक। अंदर का लेयर क्या कहलाता है? रेटिना और नर्वस ट्यूनिक। तो अच्छी तरह से याद रखना, जब आई के बारे में हम बात करते हैं तो बाहर से अंदर के साइड में तीन लेयर है, आउटर मोस्ट स्क्लेरोटिक, उसके बाद कोरॉइड, उसके बाद में रेटिना। स्क्लेरोटिक का दूसरा नाम क्या है? Fibrous tunic. Choroid का दूसरा नाम क्या है? पिगमेंटेड ट्यूनिक। और इनर लेयर का दूसरा नाम क्या है? Nervous tunic.
ठीक है, ये तीन लेयर कुल मिलाकर हैं। तो अब इनमें से एक एक लेयर के बारे में हम बात करें। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आउटर मोस्ट लेयर स्क्लेरोटिक के बारे में। तो देखो स्क्लेरोटिक में याद रखना, इसका जो पोस्टीरियर फोर फिफ्थ पार्ट है, ये जो पोस्टीरियर फोर फिफ्थ पार्ट है ये कहलाता है ये स्कलीरा। बच्चों अच्छी तरह से याद रखना, स्क्लेरोटिक का जो पोस्टीरियर फोर फिफ्थ मतलब 80% पार्ट है जो बैक साइड में होता है वो स्कलीरा कहलाता है। और जो एंटीरियर वन फिफ्थ पार्ट है, एंटीरियर 20% पार्ट है जो कि बाहर के साइड में खुलता है, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है कॉर्निया। ये एंटीरियर वन फिफ्थ पार्ट है स्क्लेरोटिक का। तो याद रखना स्क्लेरोटिक दो पार्ट से बना है, इसका पोस्टीरियर पार्ट स्कलीरा और इसका अगला पार्ट कॉर्निया। और कॉर्निया के आगे कंजक्टिवा होता है जो ट्रांसपेरेंट स्किन लेयर है और कॉर्निया की सुरक्षा के लिए है, इस बात को याद रखना। तो अभी हमने बात किया आई का जो तीन कंसेंट्रिक लेयर है उसमें आउटर मोस्ट लेयर स्क्लेरोटिक जिसका पोस्टीरियर पार्ट स्कलीरा से बना है और एंटीरियर पार्ट कॉर्निया से बना है। अब हम सेकंड लेयर के बारे में बात कर रहे हैं, ये सेकंड लेयर है। देखो बच्चों पहले तीनों लेयर के बारे में हम लोग अलग-अलग बात कर रहे हैं, फिर इन तीनों लेयर, इन तीनों लेयर को यहाँ फिर इन, फिर इन तीनों लेयर को हम लोग क्या करेंगे, इनको हम एक साथ करके देखेंगे। तो ये सेकंड लेयर है, इसका जो पोस्टीरियर 80% पार्ट है ये कहलाता है कोरोइड प्रॉपर। हम कोरोइड की बात कर रहे हैं, पिगमेंटेड, हम इस लेयर की बात कर रहे हैं। तो इसमें ये बात अच्छी तरह से याद रखना कि इसका जो पोस्टीरियर 80% पार्ट है ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है कोरोइड प्रॉपर। कोरोइड प्रॉपर जब एंटीरियर एंड पर आता है तो देखो ये एक फूला हुआ स्ट्रक्चर बनाता है। ये फूला हुआ स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, सिलियरी बॉडी। अच्छी तरह से याद रखना, हम आई का मिडल लेयर का बात कर रहे हैं। ये क्या कहलाता है, सिलियरी बॉडी। और सिलियरी बॉडी से एक स्ट्रक्चर निकलता है जो कहलाता है ciliary process. Got it my point? फिर से एक बार ध्यान से देखो, कोरोइड ये कोरोइड प्रॉपर कोरोइड का 80% या फोर फिफ्थ पोस्टीरियर पार्ट है। जब ये एंटीरियर एंड पर आता है तो क्या बनाता है, ये बनाता है सिलियरी बॉडी। और सिलियरी बॉडी से क्या निकलता है, सिलियरी प्रोसेस। और सिलियरी प्रोसेस से लगा होता है सस्पेंसरी लिगामेंट। और ये suspensory ligament is not the part of choroid, ये अलग से है। और दोनों साइड के सस्पेंसरी लिगामेंट के बीच में लेंस लगा होता है, ये यहाँ पर लेंस लगा हुआ है, इस बात को अच्छी तरह से याद रखना।
सिलियरी बॉडी से ही दो एडिशनल स्ट्रक्चर अटैच होते हैं। एक कैनाल निकलता है जो कहना, जो कहलाता है कैनाल ऑफ स्लीम। अच्छी तरह से याद रखना, ये किससे अटैच हो रहा है? ये सिलियरी बॉडी से अटैच हो रहा है। और इसका नाम क्या है? इसका नाम है कैनाल ऑफ स्लीम। और आगे के साइड में एक प्लेट जैसा स्ट्रक्चर यहाँ कनेक्ट करता है जो क्या कहलाता है? ये आइरिस कहलाता है। बच्चों ये B one, B two, B three, B four, B five हम ये दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। All these are part of middle layer, ये कोरोइड के पार्ट है। तो सिलियरी बॉडी से आगे के साइड में, सिलियरी बॉडी से आगे के साइड में एक प्लेट जैसा स्ट्रक्चर है। ये प्लेट जैसा स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? ये आइरिस कहलाता है। और आइरिस के सेंटर पर एक एपर्चर है और ये एपर्चर क्या कहलाता है? ये प्यूपिल कहलाता है। आइरिस के सेंटर पर जो एपर्चर है, this is called as pupil. ठीक है, अब यहाँ पर एक, यहाँ पर याद रखना, ये एक जो है सिलियरी बॉडी को हम डिटेल में जानने का प्रयास कर रहे हैं। अगर आप इस डायग्राम में जाओगे तो ये जो स्ट्रक्चर है जो कोराइड के एंटीरियर पार्ट पर है, ये क्या कहलाता है? ये सिलियरी बॉडी कहलाता है। अब एक सिलियरी बॉडी को यहाँ हम डिटेल में देखने का प्रयास कर रहे हैं। देखो एक हमने ये सिलियरी बॉडी बनाया, सिलियरी बॉडी से देखो ये क्या निकल रहा है, सिलियरी प्रोसेस। और सिलियरी प्रोसेस के बाद सस्पेंसरी लिगामेंट है, and suspensory ligament is not the part of choroid, इसलिए हमने उसको बी जीरो लिखा, मतलब ये कोरोइड का पार्ट नहीं, यहाँ बी फॉर कोरोइड। और सस्पेंसरी लिगामेंट के बीच में क्या है, लेंस है, उसको भी हमने बी जीरो लिखा है। बी जीरो का मतलब क्या है, this is also not the part of choroid. और आगे के साइड में आएगा आइरिस, ये आगे के साइड में आइरिस यहाँ पर अटैच है, ये इसको हमने बी फाइव लिखा है, मतलब ये कोरोइड का पांचवा भाग है। और आइरिस के बीच का जो गैप है, this is called as pupil. Pupil से हमें बाहर दिखाई देता है। और याद रखना, जब, जब इमरजेंसी कंडीशन आती है तो एड्रीनेलिन और सिंपैथेटिक nervoussystem के इन्फ्लुएंस में प्यूपिल का डायलेशन होता है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। अब यहाँ पर जरा फिर से हम देखें थोड़ा सा, यहाँ पर एकोमोडेशन ऑफ विजन एक चीज को हमें समझना है। देखो एकोमोडेशन का मतलब क्या होता है, थोड़ा हम इस बात को जान लें बेटा। केवल हमारी आई में ये कैपेसिटी है कि हम पास का और दूर का दोनों को देखने की क्षमता रखते हैं। जब हम अपने विजन को एडजस्ट करते हैं पास के विजन के लिए, मतलब नियर बाई विजन के लिए और डिस्टेंट विजन के लिए, तो वो क्या कहलाता है, वो एकोमोडेशन कहलाता है। Capacity of accommodation is found only in the eye of human being. इस बात को याद रखना, बहुत ही कम एनिमल, केवल not only, only in human being but in all the mammals. ठीक है, तो एकोमोडेशन मतलब द-, दूर के ऑब्जेक्ट और पास के ऑब्जेक्ट के हिसाब से अपनी आई को एडजस्ट करना। अब ये कैसे एडजस्ट करता है, जरा इस बात को समझो। देखो अब जरा देखो, अगर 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 पास का देखना है तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले सिलियरी बॉडी में कॉन्ट्रैक्शन होगा। सबसे पहले सिलियरी बॉडी में कॉन्ट्रैक्शन होगा, और अगर सिलियरी बॉडी में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो सस्पेंसरी लिगामेंट कैसा हो जाएगा, सस्पेंसरी लिगामेंट जो है रिलैक्स हो जाएगा। इस बात को समझने का प्रयास करना, सिलियरी बॉडी और सस्पेंसरी लिगामेंट का अपोजिट रिलेशन है। अगर सिलियरी बॉडी में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो सस्पेंसरी लिगामेंट क्या हो जाएगा, रिलैक्स हो जाएगा। और अगर सस्पेंसरी लिगामेंट का रिलैक्स हो जाएगा तो लेंस कैसा हो जाएगा, थिक हो जाएगा, मोटा हो जाएगा, जो पास में देखने के लिए अनुकूल है, एडाप्टेड है। अगर दूर का देखना है तो क्या होगा, सिलियरी बॉडी क्या होगा, रिलैक्स हो जाएगा। और अगर सिलियरी बॉडी का रिलैक्स हो जाएगा तो जो जो है ये, तो याद रखना सस्पेंसरी लिगामेंट में क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा। अगर सस्पेंसरी लिगामेंट में कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा तो लेंस एकदम लंबा और पतला हो जाएगा, और लेंस जब लंबा और पतला हो जाएगा तो ये दूर तक देख पाएगा। तो कुल मिलाकर एकोमोडेशन और एडजस्टमेंट ऑफ विजन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, मेनली सिलियरी बॉडी। सो ये सिलियरी बॉडी का फंक्शन है। बहुत बार ये क्वेश्चन आया है बच्चों, याद रखना, accommodation is maintain by ciliary body. ठीक है, अब आ जाओ यहाँ पे थोड़ा सा बात कर लें सीरियल सिलियरी मसल्स के बारे में, थोड़ा सा बात कर लें। सिलियरी मसल्स के बारे में बात करने से पहले थोड़ा सा ये डायग्राम एक बार फिर से देखो। देखो सिलियरी बॉडी के अंदर क्या है, एक तो ये मेरीडायोनल मसल्स है और एक ये सर्कुलर मसल्स है। Two type of muscles are there, meridional muscles as well as circular muscles. और एक कैपिलरी का नेटवर्क है, ये कैपिलरी का जो नेटवर्क है ये लगातार यहाँ पर ब्लड को बनाता रहता है, इस बात को याद रखना। ठीक है, मतलब यहाँ लगातार ब्लड रहता है। और कैनाल ऑफ स्लीम क्या करता है, ये इसमें इसका ब्रेन का जो कैविटी है उसमें पाए जाने वाले फ्लूइड को एडजस्ट करता है। ठीक है, अब यहाँ पर आ जाओ। अब देखो अगर सिलियरी मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो सस्पेंसरी लिगामेंट क्या हो जाएगा, रिलैक्स हो जाएगा। याद रखना सिलियरी बॉडी और सस्पेंसरी लिगामेंट का अपोजिट रिलेशन है। अगर सिलियरी मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो सस्पेंसरी लिगामेंट क्या होगा, रिलैक्स हो जाएगा। और अगर ये अगर ये रिलैक्स हो जाएगा तो लेंस कैसा हो जाएगा, थिक हो जाएगा, और ऐसे में नियर विजन, पास का देखना सुविधाजनक रहेगा। अगर सिलियरी बॉडी में रिलैक्सेशन होगा तो सस्पेंसरी लिगामेंट में कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा। इस बात को याद रखना, सिलियरी बॉडी में रिलैक्सेशन हुआ तो सस्पेंसरी लिगामेंट कॉन्ट्रैक्ट हुआ, और अगर सस्पेंसरी लिगामेंट कॉन्ट्रैक्ट होगा तो लेंस पतला हो जाएगा, थिनिंग ऑफ लेंस हो जाएगा। और जब थिनिंग ऑफ लेंस हो जाएगा तो डिस्टेंस या फार विजन के ये लायक होगा, ये डिस्टेंस विजन कर पाएगा या ये फार विजन के लिए एडजस्ट हो जाएगा। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना। ठीक है, सो सिलियरी मसल्स, इसमें क्या हुआ, रिलैक्सेशन हुआ, उससे क्या हुआ, सस्पेंसरी लिगामेंट में कॉन्ट्रैक्शन हुआ, लेंस जो है पतला हुआ और ये फार विजन दूर के लिए एडजस्ट हो जाएगा। तो ये एकोमोडेशन के बारे में हमने बात कर लिया। अब जरा हम बात करें, अब हम थोड़ा सा यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, किसको डिस्कस करेंगे, ये प्यूपिल, ये, ये हेडिंग बेटा यहाँ, यहाँ जो है गलत पड़ गई है हेडिंग, ये हम प्यूपिल थोड़ा सा बात करेंगे किसके बारे में, प्यूपिल के बारे में और आइरिस के बारे में। देखो ये कंप्लीट स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर कहलाता है आइरिस, और आइरिस के बीच का जो गैप है, आइरिस के बीच में जो गैप है, this is called as pupil. This entire structure is called as iris, और आइरिस का जो गैप है this is called as pupil. You have to keep in your brain. तो अब देखो प्यूपिल में आउटर साइड में क्या है, आउटर साइड में रेडियल मसल्स है, और अंदर के साइड में जाओगे तो यहाँ कौन सा मसल्स मिलेगा, सर्कुलर मसल्स मिलेगा। ये रेडियल मसल है और ये सर्कुलर मसल्स है। सिंपैथेटिक nervoussystem के प्रभाव में रेडियल मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा, जिससे डायलेशन और प्यूपिल होगा। इस बात को याद रखना, सिंपैथेटिक nervoussystem के प्रभाव में किसमें, रेडियल मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा, जिससे डायलेशन और प्यूपिल होगा। और जब पैरासिम्पैथेटिक nervoussystem काम करेगा तो सर्कुलर मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा, और जब सर्कुलर मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ प्यूपिल होगा। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। Got it my point? फिर चलो यहां से आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा बात कर लें रेटिना के बारे में, कोरोइड के बारे में जितना हमें बात करना था, अब थोड़ा सा हम रेटिना के बारे में बात कर लें। देखो ये रेटिना है, और रेटिना का जो पीछे वाला हिस्सा है, पीछे वाला मतलब जो हेड के साइड में होता है, ये पीछे वाला हिस्सा क्या कहलाता है, पार्स ऑप्टिका, जिसको हमने सी वन दिया है, पार्स ऑप्टिका। और पार्स ऑप्टिका में दो स्ट्रक्चर है। यहां पर एक स्ट्रक्चर है जिसका नाम है मैक्यूला ल्यूटिया, और यहां पर केवल कोन्स पाए जाते हैं, यहां पर रॉड नहीं पाया जाता। और कोन्स किस बात के लिए जाना जाता है, clarity of vision, colour vision. ठीक है, तो याद रखना यहां पर सबसे ज्यादा मैक्यूला ल्यूटिया पर सबसे ज्यादा क्लियरिटी ऑफ विजन होगा, सबसे बेहतर कलर विजन होगा। और दूसरा ये स्ट्रक्चर है ब्लाइंड स्पॉट, यहां से ऑप्टिक नर्व बाहर निकलता है, यहां पर न तो कोन होता है न ही रॉड होता है, जिसके चलते यहां कोई विजन नहीं बनता। ठीक है, फिर देखो ये रेटिना का जो एंटीरियर पार्ट है, जो ये थोड़ा सा रेटिना का एंटीरियर पार्ट है, ये क्या कहलाता है, पार्स सिलियरिस। ठीक है, पार्स सिलियरिस, और ये सिलियरी बॉडी के, अम, सिलियरी बॉडी के पीछे वाला भाग है, और साइड में यहां से निकलता है पार्स इरिडिका, ये आइरिस के पीछे वाला भाग है। और ये दोनों पार्ट में केवल केवल जो है रॉड्स पाए जाते हैं। और रॉड्स का काम क्या है, ये लो लो लाइट मतलब धीमी लाइट में देख पाते हैं। तो याद रखना पार्स इरिडिका जो आयरिस के पीछे है, ये केवल धीमी लाइट में देख पाते हैं, ये तेज रोशनी में नहीं देख पाते। ठीक है, फिर यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा येलो एंड ब्लाइंड स्पॉट का बात कर लें रेटिना में, तो देखो ये हमने देखा मैक्यूला ल्यूटिया जिसमें केवल कोन्स है, इसका भी जो बिल्कुल पीछे वाला पॉइंटेड पार्ट है, ये हम देख रहे हैं एकदम पीछे वाला पॉइंटेड पार्ट, ये क्या कहलाता है, this is called as fovea centralis और येलो स्पॉट। इसमें केवल कोन्स होते हैं। और ये इसका ब्लाइंड स्पॉट वाला है पार्ट है जिसमें ना तो रॉड्स होते हैं ना ही कोन्स होते हैं, और यहाँ से ऑप्टिक नर्व का एग्जिट होता है। इस बात को याद रखना, किसका एग्जिट होता है, यहाँ से ऑप्टिक नर्व का एग्जिट होता है। अब ये सारी बातों को हमने एक साथ बना दिया। ये मैक्यूला ल्यूटिया है, ये फोबिया सेंट्रलिस है, ये ऑप्टिक नर्व है, ये ब्लाइंड स्पॉट है, ये रेटिना प्रॉपर और पार्स ऑप्टिका, ये हो जाएगा पार्स सिलियरिस और सबसे आगे हो जाएगा पार्स इरिडिका। तो यहाँ पर ये कंप्लीट स्ट्रक्चर हो जाता है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना, ये कंप्लीट स्ट्रक्चर यहाँ पर हो जाता है। Got it my point? तो इस बात इस बात को यहाँ पे अच्छी तरह से याद रखना। अब यहाँ पर हम थोड़ी बात कर लें लेयर ऑफ रेटिना के बारे में, थोड़ा हम लोग यहाँ डिस्कशन कर लें। तो इसका फॉर्मूला याद रखना, सब G, S A B G I, S A B G I, सब जी यहाँ पर याद रखना। तो यहाँ पर जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है वो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है सेंसरी सेल से बना हुआ लेयर है जो सबसे आउटसाइड में है। ये लेयर किससे बना हुआ है, ये लेयर सेंसरी सेल से बना होता है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, किससे बना है, ये सेंसरी सेल से बना हुआ लेयर है। Got it my point? अच्छा, सेंसरी लेयर के बाद जो सेकंड लेयर यहाँ पर है, सेंसरी लेयर के बाद जो यहाँ पर सेकंड लेयर है उसको अच्छी तरह से याद रखना। ये सेकंड लेयर किससे बना है, ये बाइपोलर neuron से बना हुआ लेयर है। और जो सबसे अंदर का लेयर है ये कौन सा लेयर है, ये गैंग्लियोनिक लेयर है। इस बात को याद रखना। सबसे बाहर सेंसरी सेल है, उसके बाद बाई सेंसरी सेल के बाद क्या है, बाइपोलर neuron है, और बाइपोलर neuron के बाद क्या है, बाइपोलर neuron के बाद गैंग्लियोनिक सेल है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करना, ठीक है। अब सेंसरी सेल किससे बना है, ये रॉड एंड कोन से बना है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। बाइपोलर ये किससे बना है, ये रॉड एंड कोन से बना है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, ठीक है। और सेंसरी सेल, सेंसरी सेल और बाइपोलर neuron को बाइंड करने का काम कौन करता है, एक्सटर्नल प्लेक्सीफॉर्म लेयर।
कौन काम करता है? External plexiform layer. और बाइपोलर neuron और गैंग्लियोनिक सेल को बाइंड करने का काम कौन करता है? Internal plexiform layer. Bipolar neuron को बाउंड करने का काम कौन करता है? अमिक्राइन सेल। जबकि सेंसरी सेल को बाउंड करने का काम कौन करता है? हेटेरोक्राइन सेल। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, इसे बाउंड करने का काम कौन करता है? इसे बाउंड करने का काम हेटेरोक्राइन सेल करता है। Got it my point? तो ये कुल मिलाकर लेयर्स ऑफ रेटिना है। अब इनका थोड़ा सा हम डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन यहाँ से देख लें, डायग्राम से जरा हम इनको यहाँ समझने का प्रयास करेंगे। तो देखो अब आई का टोटल लेयर जरा यहाँ पर हम देख लें। देखो सबसे बाहर क्या है? स्कलीरोटिक, ठीक है। स्कलीरोटिक के बाद क्या है? कोरॉइड। कोरॉइड के बाद ये रेटिना हो जाएगा। रेटिना में, रेटिना में जो आउटर मोस्ट लेयर है वो क्या कहलाता है? रेटिना में जो आउटर मोस्ट लेयर है वो क्या कहलाता है? सेंसरी लेयर। उसके बाद दूसरा लेयर क्या कहलाता है? Bipolar neuron layer. और सबसे अंदर का लेयर क्या कहलाता है? Ganglionic layer. और उसके बाद यहाँ पर विट्रस चैम्बर आ जाता है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना है। उसके बाद यहाँ पे कौन सा चैम्बर होता है? उसके बाद यहाँ पर विट्रस चैम्बर होता है, ठीक है। अब एक बात याद रखना, जो sensory layer towards choroid, choroid के साथ में जो सेंसरी लेयर है वो गैंग्लियोनिक लेयर होती है, या bile sensory layer towards choroid, और गैंग्लियोनिक लेयर कहां पर है? ये विट्रस चैम्बर के साइड में होता है। इस बात को याद रखना। अब थोड़ा सा यहाँ पे बात कर लें किसके बारे में, रॉड्स और कोन के बारे में बात कर लें। रॉड और कोन कहाँ पर होते हैं? थोड़ा सा यहाँ पे रॉड्स को और कोन को डिस्कस करने की आवश्यकता है। रॉड को और कोन को डिस्कस करने से पहले जरा इन तीनों लेयर को, ये सेंसरी लेयर है, सेंसरी लेयर के बाद ये बाइपोलर neuron है और ये गैंग्लियोनिक सेल है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, ये, ये जो, ये, ये, ये सबसे पीछे के साइड में ये रॉड और कोन का लेयर, रॉड और कोन को आपस में बाइंड करने वाली जो सेंसरी सेल है वो किससे बना है? रॉड एंड कोन से बना है। और इसको आपस में बाइंड करने वाली सेल कौन सी है? हेटेरोक्राइन सेल। उसके बाद ये बाइपोलर neuron है और रॉड और बाइपोलर neuron के बीच का जो कनेक्शन है वो क्या कहलाता है? एक्सटर्नल प्लेक्सीफॉर्म लेयर, ठीक है। फिर बाइपोलर neuron और गैंग्लियोनिक सेल के बीच का जो कनेक्शन है ये क्या कहलाता है? Internal plexiform layer. और बाइपोलर neuron को जो बाइंड करने वाली सेल है this is amacrine cell.
तो याद रखना रेटिना में तीन तरह का सेल है। सबसे पहले सेंसरी, सेंसरी लेयर जो रॉड्स और कोन से बना है और इसे हेटेरोक्राइन सेल बाइंड करती है। दूसरा बाइपोलर neuron जो जिसे अमीक्राइन सेल बाइंड करता है। तीसरा गैंग्लियोनिक सेल। और सेंसरी लेयर और बाइपोलर neuron के बीच का जो जंक्शन है ये एक्सटर्नल प्लेक्सीफॉर्म लेयर, जबकि बाइपोलर neuron और गैंग्लियोनिक सेल के बीच का जो लेयर है ये इंटरनल प्लेक्सीफॉर्म लेयर है। तो ये रेटिना का लेयर हो जाता है। अब थोड़ा सा कुछ पॉइंट इसके बारे में और पढ़ लें, थोड़ा सा बात कर लें रॉड्स और कोन्स के बारे में। रॉड का फॉर्मूला याद रखना आर थ्री और कोन्स का फॉर्मूला याद रखना सी थ्री डी। आर थ्री में पहला आर क्या है? रात। रात मतलब डिम लाइट और ट्विलाइट विजन। रॉड धीमी रोशनी में देखने का काम करता है, इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, किसमें देखने का काम करता है? धीमी रोशनी। उसके अलावा इसका जो पिगमेंट है वो कौन सा है? रोडोप्सिन या विजुअल पर्पल या पर्पलिश रेड पिगमेंट। ये किसका पिगमेंट है? ये रॉड का पिगमेंट है। और ये किससे बना है? ये retinal vitamin A aldehyde plus opsin protein, इन दोनों से मिलकर ये बना है, विटामिन ए एल्डिहाइड और ऑप्सिन। जब इसका ब्रेकडाउन होगा तो ये रेटिनल और ऑप्सिन में टूट जाएगा। रेटिनल विटामिन ए है और ये एल्डिहाइड है और ऑप्सिन प्रोटीन है, और जब इस ये टूट जाएगा तो यहाँ से मैसेज जनरेट हो जाएगा। अगर कोन्स के बारे में बात करें तो सी थ्री कौन सा है? नंबर वन कलर विजन, फिर क्लियरिटी ऑफ विजन, ठीक है ना, फिर डे लाइट विजन। और क्लियरिटी ऑफ विजन का मतलब विजुअल एक्यूटी है, बिल्कुल साफ साफ दिखाई देना। इसमें आयोडॉप्सिन पिगमेंट होता है। जब इस पिगमेंट का ब्रेकडाउन होता है तो ये रेटिनल और फोटोप्सिन में टूट जाता है, जिसमें से रेटिनल विटामिन ए है और फोटोप्सिन क्या है? ये प्रोटीन है। थोड़ा सा और इनका कंपैरिजन कर लें रॉड्स और कोन का। रॉड्स में पिगमेंट कौन सा है? रोडोप्सिन और विजुअल पर्पल और पर्पलिश रेड। कोन्स, कोन्स में कौन सा है? आयोडॉप्सिन। अगर डिसोसिएशन प्रोडक्ट की बात करेंगे तो रोडोप्सिन के डिसोसिएशन से क्या बनेगा? रेटिनल प्लस ऑप्सिन, और आयोडॉप्सिन के उससे क्या बनेगा? Retinal plus photopsin. Function इनका क्लियर है। रॉड कहाँ देखेगा? डिम लाइट विजन या ट्री लाइट विजन या स्कोटोपिक विजन। जबकि कोन्स कहाँ देखेगा? डे और ब्राइट लाइट विजन और फोटोपिक विजन। ठीक है, ये कलर विजन भी करता है, क्लियरिटी ऑफ विजन या एक्यूटी ऑफ विजन भी करता है। अगर कोन्स की टाइप का की बात करेंगे तो तीन तरह का कोन्स है। सबसे पहले क्लोरोलैब जो कि ग्रीन कोन है, इरिथ्रोलैब जो कि रेड कोन है, और साइनोलैब जो कि ब्लू कोन्स है।
ठीक है, ये हमने डिस्कस कर लिया है। अब थोड़ा सा बात कर लें चैम्बर ऑफ आई के बारे में बात करें तो देखो बेटा ये डायग्राम ध्यान से देखो, देखो ये, ये जो स्ट्रक्चर है ये इसको याद रखना, ये लेंस, लेंस के पहले क्या है सस्पेंसरी लिगामेंट, और यहां पर आ जाएगा सिलियरी प्रोसेस। इसके पीछे वाला जो चैम्बर है ये कहलाता है विट्रस चैम्बर, जिसमें विट्रस ह्यूमर नाम का फ्लूइड पाया जाता है। अच्छे से याद रखना, ये लेंस, ये सस्पेंसरी लिगामेंट, ये सिलियरी बॉडी, इनके पीछे का चैम्बर क्या है विट्रस चैम्बर, जिसमें विट्रस ह्यूमर पाया जाता है। अब इसके आगे वाला चैम्बर क्या कहलाता है एक्वस चैम्बर। अब एक्वस चैम्बर में ध्यान से देखना, देखो ये देखो ये स्ट्रक्चर जरा ध्यान से देखो, ये क्या है, ये देखो ये हुआ कॉर्निया और ये आइरिस। अब एक चैम्बर है जो ये आइरिस और ये प्यूपिल, एक चैम्बर है जो कॉर्निया और प्यूपिल के बीच में, और दूसरा चैम्बर वो है जो प्यूपिल और लेंस के बीच में। याद रखना aqueous chamber is consist of two chamber. पहला जो चैम्बर है ये कॉर्निया, ये पहला जो चैम्बर है ये कॉर्निया और प्यूपिल के बीच में है, और दूसरा जो चैम्बर है वो प्यूपिल और लेंस के बीच में। ये पहला चैम्बर क्या कहलाता है एंटीरियर चैम्बर, और ये चैम्बर क्या कहलाता है पोस्टीरियर चैम्बर, और ये दोनों मिलकर कहलाते हैं एक्वस। एक बार फिर से देखो, अगर आप आउटसाइड से अंदर जाते हो तो सबसे पहले आपको क्या मिलेगा एंटीरियर चैम्बर, जो कि कॉर्निया और प्यूपिल, ये आइरिस प्यूपिल के बीच में है। उसके बाद आपको पोस्टीरियर चैम्बर मिलेगा जो कहाँ है, जो जो है आइरिस प्यूपिल और लेंस के बीच में है, और एंटीरियर और पोस्टीरियर चैम्बर मिलकर क्या कहलाते हैं एक्वस। और लेंस के पीछे विट्रस चैम्बर मिलेगा, इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। एक्वस चैम्बर में क्या भरा होता है, इसमें एक्वस ह्यूमर भरा हुआ होता है। अब थोड़ा इसका रिटर्न देख लें। एक्वस चैम्बर कहाँ पे, in between cornea and lens. Vitreous chamber कहाँ, in between lens and retina. इसका फ्लूइड कौन सा है, एक्वस ह्यूमर है, इसका विट्रस ह्यूमर है। एक्वस ह्यूमर का नेचर कैसा है, ये वाटरी है, जबकि विट्रस ह्यूमर कैसा है, जेल लाइक। और अगर दूसरा बात करें तो aqueous chamber is consist of two chamber, anterior chamber in between cornea and pupil, posterior chamber in between pupil and lens. ठीक है, तो ये वही सब बातें यहाँ लिखी हुई हैं जो अभी हमने पढ़ा है। फिर एक बार ये सारी लेयर एक साथ बनाकर हम देख लें। देखो सबसे बाहर का लेयर क्या है, स्क्लेरोटिक, उसके बाद का कोरोइड, उसके बाद में रेटिना, ये आगे हो जाएगा लेंस, ये आयरिस, ये प्यूपिल, ये अब प्यूपिल, ये कैनाल ऑफ स्लीम, ये कॉर्निया और सबसे आगे हो जाता है कंजक्टिवा। तो अभी तक जितना हमने अलग-अलग पढ़ा है यहाँ पर उन सभी को हमने एक साथ देख लिया है, ठीक है। तो इतनी बातें हमें कुल मिला के आई के बारे में डिस्कस करना थी। अब यहाँ पर अगर हम विजन की बात करें तो स-, अ, जो लाइट रे है वो यहाँ से एंटर करेगा। सबसे पहले किसको पार करेगा? कंजक्टिवा, उसके बाद कॉर्निया, उसके बाद ये प्यूपिल को पार करेगा, फिर लेंस को पार करेगा, उसके बाद ये विट्रस चैम्बर में जाएगा और बिल्कुल पीछे के साइड में जाएगा। पीछे के साइड में रॉड एंड कोन उसे जो है रिसीव करेंगे। फिर रॉड एंड कोन से ये कहाँ जाएगा? ये बाइपोलर neuron में जाएगा। बाइपोलर neuron से ये कहाँ जाएगा? गैंग्लियोनिक लेयर में। और गैंग्लियोनिक लेयर क्या बनाएगा? गैंग्लियोनिक लेयर बनाएगा ऑप्टिक नर्व, जो ब्लाइंड स्पॉट से बाहर निकल जाएगा। और ये कहाँ कनेक्ट करता है? ये सेंसरी नर्व है जो ब्रेन से कनेक्ट करता है। बेटा कुल मिलाकर इतनी बातें थी जो हमें यहाँ डिस्कस करनी थी आई के बारे में, जिनको हमने डिस्कस कर लिया है। कल हम, आ, बात करेंगे ईयर के बारे में और जो दूसरे सेंसरी ऑर्गन है उनके बारे में हम कल डिस्कस करेंगे। Got it my point? So, uh, आपके एग्जामिनेशन तक मैं आपके साथ रहूँगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। Okay, all the best. This is R K Shukla at NEETVinayak YouTube channel.